ये हैं गनेश, इन्होंने कल रात इतना प्यारा मैसेज किया कि आप हमारे तरफ आके जाएए, मुंसी कंपॉर्ण आके जाएए, तो मैं इनसे मिलने आ गया हूँ, क्या कहेंगे गनेश? मैं कोई नहीं कहना जाता हूँ, कि आगली लोग को यही कहना जाता हूँ, कोईना वाजच्थे बजीए, अपने कारिवर लएए, और अपना चाच्च्च अपनी क्यान अप लगिये, आज कर, आफिस भी लगबख चालू ओने वाला है, लेकिन C videos कि आपने आफिस नहीं है, औ और चादा बहार कुम के अपने को तक्वीब मुझ दीजे। तो दोस्तों ये गनेश थे इन्होंने इतना प्यारा मैसेज किया हमें, बहुत लंबा चवड़ा मैसेज किया और इन्होंने कहा था कि आप हमारे मुंसी कंपॉंड एक बार जरूर आईयों, और इन से खास में मिलने के लिए इसलिए आया कि इनका मैसेज बढ़ा प्यारा था, तो आज मैं आपके मुसी कंपॉंड आया हूं और आज आपका चलते चलते में मुंसी कंysip कंपॉंड का एरिया दिखाऊंगा, मुंसी कंपॉंड हमारी बाहर हैücht। इतना अच्तल कॉप्लेक्स है। और इसके सामने ठीक छहां पर खड़ाओं में राधाख्रिश्ना मंदिर है। यह राधा कृष्ना मंदिर है। और मुंसी कमपॉंड जो है इसके उधर है तो यह इस वक्त दोस्तों जो मैं खड़ा हूँ वो राधा कृष्णा मंदिर के पास कृष्णा अस्थल है और यह बड़े प्यारे हैं गनेश जी जो चलते चलते हर रोज देखते हैं और उन्होंने बड़ा प्यारा मैसेज किया थ तो दोस्तों आज आपको इस एरिये में चलते चलते जो भी मिलेगा वो दिखाऊंगा थैंक्यू सो मच्छ जैन दोस्तों तो यह थे गनेश जो कृष्णा अस्थल के पास रहते हैं और इनको मैं मिलने आया इन्होंने वड़ा प्यारा मैसेज किया था कि हमारे एरिये में आके आए तो आज इनको मिलने आया यह आटा चक्की की दुकाल है सामने और यहां पे यह काम करते हैं यहां पर काम करते हैं न चलिए फिर मुलाइकात होगी थैंक्यू सो मच्छ तो यह गरेश है और यह जो एरिया है कृष्णा अस्तल के नाम से इसको जाना जाता है यह और यह मैं आपको दिखा रहा हूँ और इस रास्ते से जब हम सीधा सीधा जाएंगे तो आगे जो है मुनसी कमपॉंड है और यह कृष्टनास्तल का एरिया है तो हवे आज इसलिए मैं सिर्फ आज इसलिए आया कि जो गनेश थे उनका बड़ा प्यारा मैसेज था थोड़ा सा उनको बोलने में तकलीफ होती है मैंने सोचा जाकर के उनसे मिल के आऊं और यह जो है प्रिश्टनास्तल का ही एरिया है पूरा करीब करीब ्हले दिकलीफ विर्यच सक करें अच्छा क्सव कमड़ें सकेंघ्वाक म्हल्च पर निहीं से च्चार लड़के हैं और इन्मास्व इंहां पेना हुआ है कुछ नहीं किया ओआ है और यह सोज जिस्टेंस को मेंटें स्यक्षिक्ष को घटब यह रहे हैं नहीं рез وैन से में दि चलिए टांकियो तो यह कुछ लड़के थे जो बोल रहे थे कि हमें दिखाऊ बट देज नो मास्क मास्क वगर नहीं पेने वे थे और उन्होंने यह इस बात की खाईस जाहिर कि हमें दिखाऊ तो हमने यह विजुवल निकाला है उनके लिए यह मुंसी कंपॉंड का एरिया ह ना के बराबर यहां पे लोग मास्क पेहनते वे दिख रहे हैं और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि जब मैं इस मुंसी कंपॉंड में खड़ा था और कृष्णा अस्तल के पास था गनेश से मुलाकात करने का इंतजार कर रहा था तो मैंने ऐसा महसूस किया कि छोटे बच्चे जो है एक छोटे बच्चह जो है आया और चुकी उसने हमारा कैम्रा नहीं देखा था involves और उसने कहा कि जो है उसके हाथ में तंभाकु के पाकेट थे और वह मेरे पास ले करके आया और बोला कि मने तंभाकु लेंगे क्या मतलब वह बेशने की कोसित कि और उसने उसकी कीमत जो है एक पैकेट तंबाकू की पचास रुपे बताई छोटे चोटे चोटे बच्चे थे आप सोच सकते हैं कि तंबाकू, सिग्रेट, गुटका इस तरह का जो है बैपार लॉक्डाउन के प्रियर्ड में चुकि सारी दुकाने बंध है और इस लॉक्डाउन के प का एरिया है और मुंसी कमपौन में हमें ना के बराबर जो लोग है वो मास्क पेने वे दिखाई दे रहे हैं तो इधर आने का वजे ये था कि यहां के हमारे वीवर्स थे गने इस जिनोंने बड़ा प्यारा मैसेज किया था और उनने कहा था कि आप जो है एक बार हमारी तर यानि कि रादा कृष्णा मंदिर है और वहाँ पर हम गए थे वहाँ पर हमने जब उनसे बात की बात करके जब हम बाहर निकल रहे थे तो कुछ लड़के मिले जिन लड़कों ने जो है खाइस जाहर की कि उन्हें भी दिखाऊंग अलाकि मैंने कहा कि तुम्हारे चेहरे पर म मास्क नहीं है सोसल डिस्टेंस नहीं है तो वह कुछ मजाग जैसा उड़ाने लगे जो कि अच्छी बात नहीं थी फिर भी हमने वह उनका वीजुवल सूट किया है आप जरूर देखिए और यह चिंता का बसे विसय है कि लोग जो है लॉक्डाउन तो खोल दिया गया है ल कासी मीरा हाइवे के पास आगे यह लेफ्ट साइड में जो है पेट्रॉल पंप है और यह पेट्रॉल पंप भी खुला हुआ है तो यह जो रास्ता है यह सीधा सीधा जो है फॉन्टेन की तरब भी जाता है अगर आप देखे तो आवाजाही जो है और शुरू हो चुकी है यह कासी मीरा हाइवे के पास का इलाका है और आप राइट साइड में देख सकते हैं यहां पर पहले जो है जब तक लॉकडॉंग था यानि दो दिन पहले तक पूरी तरह से बैरिगेडिंग थी यानि पूरा बैरिगेड किया हुआ था और आज जो है कही न कहीं जो है यह आसा दिर्ट खुला ओग दिख रहा है मैं आपको कोसिस करता हूँ कि यहां से जो है फिंदे के कुछ वेडिया तक को sway सर्ट कर दिखा हूं यह यह जो देख रहे यह बैरिगेड जो है पूरी तरह से बं था आवगा जाहीं पूरी तरह से बं थी यानि वेसाइट से लोग साइड नहीं आपाते थे फूरी तरह से लॉक्डाउन था लेकिन क्योंकि लॉक्डाउन फूल दिया गया है तो अब जो है जैसा कि एम आर रिजन में जो है लोग ट्रैवल भी कर सकते हैं तो उसके लिए इपास वगरे की विज़रत नहीं है कल से जो है कैब ओटो रिक्सा य यह सब भी जो है चलना प्रूब हो जाएगा तो यह आज साथ जून है और साथ जून का जो यह ह्दू का विस्टन एक्सप्रेस यह न foto घरा है हम काशी मीरा से जो है डहीसर कि तरफ जा रहे है किसा चेक नागा की तरफ यह देख रहे हैं आपकी wel जो साइड की दुकाने हैं जो अभी तक तो हमें खुली भी नहीं दिखिए चुकि आःवे पे ज्यादा तर जो है बार और रेस्टोरेंट की दिखाई दे रहे हैं और बार और रेस्टोर्डेंट को फुला रहने का पर्मिशन नहीं है और यह देखे सीधा सीधा हम आगे जो है थोड़ी दूरी पे आगे लेफ्ट साइड पे जो है हाकूर मॉल पड़ेगा यह होटल है लॉजिंग और बोर्डिंग लेकिन यह भी बंद है तो यह दहिसर के जो हाइवे पे जादा तर जो होटल से लॉजिंग बोर्डिंग या फिर जो है पार एंड रेस्टोरेंट वगर है तो वो सब तो अभी हमें पंदी दिखाई दे रहा है बाकि कुछ खास जो दुकाने यहां पे तो हैने है देख सकते हैं यह मैटनेस है माई होम है कि यह हाइवे में राइट साइड थोड़ा सा हम दिखाएंगे कि आपको यह लिखे आवाजा ही जो है चालू है पहले हम जब हाइवे पे आते थे लॉक्डाउन के ब्रेड में यह पूरा का पूरा जो है सनाटा जैसा दिखता था गाडियां ही नहीं दिखती थी क्यूंकि यह हर जगे पर बैरिगेडिंग थी एक सहर से दूसरे सहर में जाना उसके लिए भी जो है बैरिगेडिंग की हुई थी और लेकिन फिलहाल जो है यह सारे प्रॉबलम नहीं है लोग चल रहे हैं आवाजाई शुरू है क्रोना का कहर जैसे पहले था वैसे आप भी शुरू ह चालू है तो दोस्तों यह देखिया आगे अगर आप देखेंगे तो यह लेफ्ट साइड में जो है लिज़त पापड द्री उद्योग का यह कुछ तो एक फैक्टरी है और आगे जो है थाकुर मॉल लेफ्ट साइड में जहां पे बिग वजार वगरे सारा चीज है लेकिन दोस्तों मॉल्स को खुले रहने की परमिशन नहीं है और इसलिए मॉल्स जो है करीब करीब बंद ही दिख रहा है मॉल के आसपास जो है कुछ काम का अज शुरू है लेकिन यह मॉल जो है हमें बंद नजर आ रहा है तो यह ठाकुर मॉल है साइड जो बिग वजार वगरे ज एसलिए कुछ लोग मुझे बिग बजल से सामान लेकर के आते जाते दिख रहे तो साइड बिग वजार चालो है तो यह आगे जो है यह करीब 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 है हम दही सपानाका के पास आगे है अब यह देखतें लेफ्ट साइब पे जो है हां चालू है आगे आप देख सकते के अगर जब लॉक्डाउन था तो ठीक जो है आगे डोनों साइट बारिगेडिंग की हुई थी एक साइट मुबल पुलिस एक साइट कासीमीरा की पुलिस थी डिससन चेखना का चया चबस का शबू कि तो गाड़ीयों की आवजाई है देख सकते हैं लेकिन इसके पहले जम चाई लॉक्डावन में आया था तो मैंने देखा था कि गारियां बिल्कुल भी नहीं चल रही थी केकिन अब चुके पर्मिशन दिया गया है तो गाड़ियों की आवाज आई शुरू है लेफ्ट साइड में जो है पिटरिंग लेंड है हुंड़ई है यह सब देखें हुंड़ई भी खुला हुआ दिख रहा है हुंडई शोरूं और यह इनका सेल्फ आफिस है यह आगे जो है यह अजित पालेस है लेफ्ट साइड में पेंकर पाड़ा का इलाका है यह यहाँ पेंकर पाड़ा का इलाका है यह इदर भी जो है कुछ जादा कुछ खुला हुआ दिखने ही जाए कि बुकाने ही कम है लेफ्ट साइड में कुछ सौप्स है जो खुले वे दिख रहे हैं कुछ बंद दिख रहे हैं मिला जुला असर है इस साइड से हम जाएंगे तो आपको रॉयल कॉलेज देखने को मिलेगा तो दिखाओं आपको यह पुरा इस सांत इलाका है और श्रिष्टी इलाके में आपको सबसे जादा जो है पेड पौदे दिखेंगे जो बड़ा ही अच्छा है दिखी इतनी तेज कर भी है लेकिन इस जगे पे आपको च्छाओं दिख रहा होगा और बड़ा ही प्यारा बड़ी ही प्यारी हवा आ रही है तो ऐसा ही पूरा इलाका होना चाहिए हर जगे लोग जो है इसी तरह से ठेड पौदे का अगर ख्याल रखे तो हर जगे च्छाओं मिलेगा इस सामने ठीक जो है रॉयल कॉलेज है और कॉलेज भी बंध है अगर कॉलेज शुरू होता तो इस वक बच्चे बच्चियां यह जरूर दिखते तो जल्दी वो सब भी शुरू होगा दीरे दीरे लेकिन फिलहाल तो बंध है और राइट साइड में आप देख सकते हैं बक्ती वेदान्त होस्पिटल है काफी पुराना होस्पिटल है यह बक्ती वेदान स्रिष्टी की बड़ी एक बड़ी खासियत में से एक बड़ी खुवी में से जो है एक खुवी यह है कि आप स्रिष्टी का जितना भी इलाका गुमेंगे आपको हर तरफ पेड़ पौदे जरूर दिखेंगे जो कि बहुत अच्छा है दिखिए अगर मैं इसकी खुबसूरती को वियान करूं तो यह जो पेड़ पौदे दो कि जाड़ बहुत जादा है तो ऑक्सिजन लेवल जो है यहां का बड़ा अच्छा है पॉल्यूशन ऐसे भी कम हो चुका है चुकि दो धाई महिने से जो है गारिया नहीं चल रही है लेकिन आपको स्रिष्टी में आप आम दिन भी आओगे तो आपको बड़ा ही जाहत मिले और मैं तो जब भी ऐसे इलाके को देखता हूं ऐसे एरिये को देखता हूं तो मैं सोचता हूं कि कास जो है हर रोड के दोनों साइड जो है पेड़ पौदे हो तो कितना अच्छा है जैसे इस वक्त हमें जो है स्रिष्टी के आसपास देखने को मिल गाए तो दोस्तों यह बड़ा ही कूल इलाता माना जाता है और यह रास्ता सीधा सीधा जो है सांती नगर होते हुए मिरा रोड स्टेशन ठक जाता है यह कासी मिरा की पोलिस चो किये छोटी दोस्तों यह कुछ एक राउंड मैं यह कह सकता हूं कि कासी मिरा मुन्सी कंपाउंड से होते हुए दहिसर चेकनाका से होते हुए अजित पैलेस के पास से स्रिष्टी कॉंप्लेक्स होते हुए सांती नगर होते हुए मिरा रोड यानि एक पूरा राउंड है चलते चलते में और अवाजाही सुरू है लोग चल रहे हैं फिर रहे हैं आते जाते दीख रहे हैं तो थोड़ा सा राहत मैसोस हो रहा है अच्छा भी लग रहा है धीरे-धीरे जो है लोग इसी तरह से जो है आहर निकले और सोशाल डिस्टेंस को मेंटें करें मास्क पेने और मुंसी कंप बच्चे जो है बेचते हुए दिखाई दिये वह बड़े ही चिंता की बात है वह अधिशाब कुछ तंबाकू था उस एक तंबाकू की कीमत जो है पचास रुपे बताई जा रहे हैं तो आप समझ सकते हैं वह साथ पांच या पांच रुपे का कीमत है तो यह किस तरह से होना जादा कीमत पे अलग-अलग शेत्रों में मुझे ऐसा लगता है पान बीड़ी सिग्रेट मिल ही रहा होगा क्योंकि आज मेरी नजर में यह चीज आया और यह चीज बिलकुल मुल्सी कंपॉंट में मेरे नजर में आया तो मुझे लगा कि आपको चलते-चलते में इलाके में हैं हम लोग और दुकाने बंद है तो और और एवन के हिसाब से दुकाने पुली जानी होगी तो साइद इस वज़े से जो है इस साइट की दुकाने बंद होगी तो साइद कल खुले यह दुकाने सीधा-सीधा जो है सांतिन अगर में मार्केट में हम पहुँच एक चौरहा है जिसमें जो है लिफ्ट साइड अगर जाएंगे तो अगर लॉक्डॉन नहीं होता तो भाजी मार्केट फ्रूट मार्केट यह सारा चीज बहुत बड़ी संख्या में लगता है राइट साइड जो है कपड़े की बहुत सारी बुताने होती है और लेफ्ट साइ साइल सौप है यह भी खुला हुआ है और यह देखें यहां पर इसा वाइन से तो साराब की दुकान तो बंद है और बंदी रहनी है एक नजारा पर मेरा रोड स्टेशन का भी दिखाता हूँ आपको यह लेफ्ट साइड में जो कुछ दुकाने है सांती सौपिंग सेंटर क यह की ही सारी दुकाने लेकिन यह सब बंद है बीच में मुझे कुछ दुकाने खुली हुई दिखी यह लेफ्ट साइड की सारी दुकाने बंद है तो हो सकता है कि यह सारी दुकानों को कल खोला जाएगा फिलहाल यह दुकाने बंद है यह देख सकते है यह पूरी की पूर अगर मैं स्टेशन दिखाऊं, यह देखिए स्टेशन के पास का एक चपल का दुकान खुला हुआ है, चपल की दुकान चुकि खोलने का परमिशन है, यह मिरा रोड स्टेशन है, नॉमली अगर आम दिन होता, तो यह पूरा खचा-खच भरा रहता, लोगड़न हलाके लेखिए स्टेशन है, आप यह देख सकते हैं कि अगर आम दिन होता, तो इस वक्त जो है, लोगों के आवा जाही पूरी तरह से सुरू रहती चालू रहती और यह पूरा का पूरा खचा खच भरा पड़ा रहता, लोग आ रहे होते जा रहे होते, ट्रेन के आवा जाही, ल उनसे मुलाकात हुई और इसके अलावा तो कुछ लोग हमें यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे लेकिन आम दिन होता तो यह बहुत थी भीड़ भारवाला इलाका है और यह सामने देखे कि यह जो है मेजर कौस्तुब प्रकास कुमार राने की जो यह परतिमा है लगाया गया है यह मेरा वाइंदर के हैं जो सहीद हो गए थे और इनकी जो है परतिमा यहाँ पे लगाई गई है यह पूरा इलाका अगर आम दिन होता तो बड़ा ही भीड़ भारवाला इलाका इस्टेशन का इलाका आप कोई मुंबई के किसी भी इस्टेशन के बाहर का इलाका तो भी पूरी तरह से जो है आपको सन्नाटा ही दिख रहा है एक भी लोग नहीं है हलाके आज साथ तारीक है फेस वाइस लॉक्डाउन खोला जा रहा है लेकिन चुकि मेट्रो और रेल लोकल रेल जो है अभी तक खुलने का परमिशन नहीं है तो दोस्तों आज साथ जून था और हमने कोशिस की कि आपको थोड़ी विज्वल जो हकीकत है वो दिखा सकूँ और कमो बेज जो है यही हाल है तो हम उमीद करते हैं कि आरे वाले दिनों में क्रोना भागे और चहल भेल सुरूँ तैंक्यू सो मच